नमस्कार मित्रों, कश्मीर से मन को व्यथित करने वाला एक समाचार आया है। आज अपने व्यथित मन की पीड़ा को इस वीडियो ब्लॉग के माध्यम से आपके साथ साझा कर रहा हूँ। बार बार आपने एक बात सुनी होगी, सुनते होंगे, कश्मीरियत को बचाना है। किस कश्मीरियत को बचाना है? क्योंकि कश्मीरियत की हत्या तो उसी दिन हो गई थी जब वहां से लक्षित करके कश्मीरी हिंदुओं-कश्मीरी पंडितों को लूट-पीट कर, मार काट कर भगा दिया गया था। चौराहे पर झुंड बनाकर हिंदुओं की हत्याएं की गईं, महिलाओं, लड़कियों के साथ सामूहिक बलात्कार किए गए, छोटे बच्चों को भी नहीं बख्शा, उनकी संपत्ति पर, दुकानों पर कब्जा कर लिया, मकानों को आग लगा दी, जो सुंदर अच्छे मकान थे उन पे अपना आधिपत्य जमा लिया। यह सब आज भी बदस्तूर जारी है। आज भी जो कोई कश्मीरियत को बचाने का प्रयास करता है, उसे जिंदा रखने की कोशिश करता है, उसे बेरहमी के साथ मार डाला जाता है। कभी सोचा है ऐसा क्यों है? क्योंकि इस देश का तथाकथित बुद्धिजीवी वर्ग कश्मीरी हिंदुओं के नरसंहार पर न केवल चुप रहा, बल्कि गाहे बगाहे उस खतरनाक सोच पर उसने पर्दा डालने का ही काम किया है जो आज भी कश्मीर में हिंदुओं को रहने नहीं देना चाहती। अनंतनाग जिले में सरपंच अजय पंडित की हत्या इसी बात की गवाह है। उस कायर सोच ने अजय पंडित को पीछे से गोली मारी, मदद के बहाने घर से बाहर बुलाकर, परंतु बात बात पर हाथ में प्ले कार्ड और मोमबत्ती लेकर सड़कों पर उतरने वाले तथाकथित बुद्धिजीवी वर्ग अजय पंडित की हत्या पर वैसी ही बेशरम चुप्पी साध कर बैठ गए हैं जैसी अब से लगभग 30 वर्ष पहले कश्मीरी पंडितों के नरसंहार पर साध रखी थी। इन बेशर्मों को बॉलीवुड की तेज तर्रार अभिनेत्री kangana Ranaut ने आड़े हाथ लिया है। कंगना के दर्द और पीड़ा को सुनिए और उसे समझने की कोशिश कीजिए।
का प्रचार हम अक्सर देखते आए हैं, जो भी हमारी फिल्म इंडस्ट्री के होनहार कलाकार हैं या जो इस देश में खुद को बुद्धिजीवी कहते हैं, अक्सर इस तरह के कार्ड्स लेके, हाथों में मोमबत्तियां लेके, पत्थर लेके, पेट्रोल बॉम्ब्स लेके सड़कों पे निकल जाते हैं देश को जलाने के लिए या किसी मुद्दे को अंतर्राष्ट्रीय बनाने के लिए। मगर उनकी ये मानवता तभी फूट पड़ती है जब इसके पीछे कोई जेहादी एजेंडा हो। मगर किसी, किसी और को अगर उनका इंसाफ दिलाना हो तो इनके मुंह से चू तक नहीं होती। जिस तरह से भेड़िया भेड़ की खाल में छुपा होता है ना, उसी तरह से जिहादी एजेंडा वाले लोग जो हैं सेकुलरिज्म की खाल में छुपे हुए हैं। हिंदुओं को ये सेकुलरिज्म सिखाते हैं, मतलब रिवर्स साइकोलॉजी की भी हद होती है। जो रिलीजन ना कि हमें सिर्फ मानव से प्रेम करना सिखाता है, हर धर्म का सम्मान करना सिखाता है, जीव जंतु पशु पक्षी पेड़ पौधे ग्रह ब्रह्मांड वायुमंडल हर चीज की हमें पूजा करना सिखाता है, उन्हें सेकुलरिज्म सिखाते हैं। आप ये अगर कश्मीर में जो अजय पंडित जी के साथ हुआ, वहाँ जो पंडितों की दुर्दशा है, कश्मीर में इस्लाम आया कैसे, आप बहुत अच्छी इस पे पुस्तकें भी लिखी गई है, आप देख सकते हैं इंटरनेट पे भी। शाहमीर का नाम का एक ट्रेडर हुआ करता था, मैं संक्षिप्त में आपको बताऊंगी। तो वहां का जो राजा था सुखदेव, उसके वहां उसने शरण ली हुई थी। उसके जो पूर्वज थे वो हिंदू ही थे, वो कन्वर्ट हुए थे। और किस तरह से फिर उसने सत्ता बदली और जैसे ही भी है वहां पे Shahmir dynasty is the longest ruling dynasty. मगर उस तरह से फिर जैसे जैसे हिंदूज की पॉपुलेशन डिक्लाइन होती गई, 600-700 सालों में अब नाम मात्र रह गई है, उनको भी मार काट के हर दिन वहां खून की नदियां बहती है। तो ये ये सत्य है और इतिहास इस चीज का गवाह है कि जहां हिंदूज नहीं है वहां सेकुलरिज्म भी नहीं है। तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी से ये निवेदन करती हूँ कि पंडितों को कश्मीर वापस भेजा जाए और उन्हें उनकी जमीन दी जाए और वहां पे हिंदुइज्म की फिर से स्थापना की जाए और अजय पंडित जी का बलिदान व्यर्थ नहीं जाना।
मैंने अनुभव किया है कि हिंदुओं पर होने वाले अत्याचार के विरोध में बोलने वाले लोग बॉलीवुड में बहुत कम हैं। हालांकि पिछले पाँच छः वर्षों में कुछ लोग आगे आए हैं। बॉलीवुड में कश्मीरी पंडितों की त्रासदी पर भी वे ही लोग बोलते हैं जिन्होंने या तो स्वयं या फिर उनके परिवार ने उस त्रासदी को झेला है, जिहाद का सामना किया है। अशोक पंडित और अनुपम खेर जैसे प्रमुख नाम हैं जो प्रमुखता के साथ कश्मीरी पंडितों के साथ खड़े दिखाई देते हैं। अनुपम खेर और अशोक पंडित ने भी अजय पंडित की हत्या पर दुख और शोक व्यक्त किया है।
कल दिन दिहाड़े कश्मीर के अनंतनाग में एक अकेला कश्मीरी पंडित, अकेला इन द सेंस कोई और कश्मीरी पंडित सरपंच नहीं था, वो पूरे कश्मीर में उसको हत्यारों ने, उसको टेररिस्ट ने गोली मार दी सड़क पर। ये फिर दोहराया जा रहा है वही कांड जो 80 के दशक में हुआ था, जिसको एक फाइनल अंजाम दिया गया था 19 जनवरी 1990 को। उसके माँ-बाप को बिलखता देखकर, उनकी तकलीफ देखकर बहुत दुख हुआ, बहुत रोष भी हुआ। अब ये मत बोलना कि कश्मीर में दिन दिहाड़े बहुत सारे लोग मारे जा रहे हैं। कश्मीर में दिन दहाड़े बहुत सारे लोग मारकर या डरा कर या उनकी महिलाओं को रेप करके पाँच सौ हजार यानी पाँच लाख कश्मीरी पंडितों को निकाल दिया है गया है और वो सिलसिला अभी तक जारी है। और एक भी आवाज नहीं आ रही उन सभी लोगों से जो छाती पीट पीट कर दुहाएं देते हैं और बोलते हैं कि अरे देखो मार दिया गया, देखो अन्याय हो गया। किसी का कोई ट्वीट नहीं, किसी की कोई परेशानी नहीं। मौन रखा था अभी मैंने ये पॉज में उसके परिवार वालों के लिए, या जो भी कश्मीर में, चाहे वो मुस्लिम हो चाहे वो पंडित हो, जो भी अभी भी टेररिज्म का शिकार हो रहा है, उसको बचाना नहीं है। जब वो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के ज़रिए पकड़ने की कोशिश करते हैं तो उसको बचाने की कोशिश मत करिए, क्योंकि कल को आपके भी किसी परिवार के सदस्य को ऐसे ही दिन दहाड़े गोली मार दी जाएगी। मेरी भावपूर्ण श्रद्धांजलि उनके परिवार वालों के लिए, उनके घर वालों के लिए, उनके बच्चों के लिए। ओम शांति।
कश्मीर में हिंदुओं की हत्या का यह चक्र अब रुकना चाहिए। सरपंच अजय पंडित का बलिदान व्यर्थ नहीं जाना चाहिए। कश्मीर को फिर से जिंदा करने का समय आ गया है। हम केंद्र सरकार से अपील करते हैं कि कश्मीर में हिंदुओं को बसाने के काम में तेजी लाए, उन्हें पर्याप्त सुविधा सुरक्षा देकर के योजना पूर्वक कश्मीर में बसाया जाए, उनके घर, दुकान, खेत खलियान उन्हें वापस लौटाए जाएं। हम लोकतंत्र के सिपाही अजय पंडित के बलिदान और उनके सपने, उनके हौसले को नमन करते हुए उस शेरनी बेटी को भी प्रणाम करते हैं जिसने कह दिया है कि मैं अजय पंडित की बेटी हूं, मैं किसी से नहीं डरती, यहीं रहूंगी कश्मीर में और हत्यारी मानसिकता का सामना करूंगी डटकर।
किया। तुझे लगता है अजय भारती को तूने मारा? उसका शेर जिंदा है यहाँ पे, जानता नहीं है तू मेरे को। अजय भारती की बेटी हूँ मैं, अजय भारती की बेटी हूँ मैं, कभी नहीं हारूंगी।
जय हिंद, जय भारत।